माइनक्राफ के क्रियेटर नॉच ने अपनी लाइफ में सबसे बड़ी एक गलती की और वो गलती क्या थी हमें पता है कि नॉच ने माइनक्राफ को बनाया था और वो माइनक्राफ बहुत जादा पॉपलर भी हुई और popular होने के साथ बहुत सारे fans बने इस game के और फिर क्या हुआ कुछ सालों बाद Microsoft ने उन्हें एक offer दिया कि वो 2.5 billion में Minecraft को खरीद लेंगे और notch ने पैसे के लालच में आके वो offer को accept किया और Minecraft को बेज दिया और तुम जानते हो Minecraft हर साल 4.15 million dollars कमा रहा है मतलब वो 6 साल में cover कर लेते उनका नाम तो होता Minecraft में बट वो तो अब नहीं गया क्योंकि notch ने कुछ control से tweet किये Minecraft को बेचने के बाद उसके बाद Microsoft ने पूरा रिस्टे नाते तोड़ दिये नौस से और पूरा notch की चीज़े हटा दी जो Minecraft में बताता था कि notch नहीं Minecraft को बनाए था वो सारी चीज़े आठा दी तो अब तुम्हें बताए कि दील में पूरा रिस्टे नहीं